हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक प्रोडक्ट रिव्यू की वीडियो। आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे Nicka के का birthday cake pallet. आजकल ट्रेंड जहां पेस्टल कपड़ों का बढ़ गया है, वहीं ऐसे कलर्स आपको ट्रेडिशनल आई शेडो में नहीं मिलते हैं। उस टाइम काम आता है ऐसा एक रेनबो पैलेट। तो आज के इस पैलेट में हम Nicka के को रिव्यू करने के साथ साथ ये भी देखेंगे कि क्या ये आपके पैसे को वर्थ रखता है। वैसे तो ये जो रिटेल करता है वो छः सौ रुपये का करता है, बट ये आपको hokmakeup.com में पचास परसेंट ऑफ में मिल जाता है। Nicka के एक बाहर की ब्रांड है और ये चाइना में बनाई गई है, इस कारण से ये क्रुएल्टी फ्री नहीं है, क्योंकि चाइना में एनिमल टेस्टिंग is mandatory. तो चलिए मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। यहाँ पे आपको फ्लैप ओपनिंग मिल जाती है। ओपन करने के बाद आपको नाइन पैन्स मिल जाते हैं, जिसमें आपको अप्रॉक्सीमेटली 11 ग्राम्स ऑफ प्रोडक्ट मिल जाता है। इसमें कोई मिरर नहीं है, because nine pan palette में प्लास्टिक पैकेजिंग में मिरर का ट्रेंड वैसे भी बहुत ही कम, लग्जरियस ब्रांड ज़रूर देती हैं, बट ये एक अफोर्डेबल ब्रांड है, इसमें ये नहीं है। मैं आपको ये कलर स्वॉच करके बताऊंगी, मैं आपको बताऊंगी कि लेना आपके पॉकेट के लिए अच्छा है कि नहीं। अगर आपके पास कोई ऐसे कलर्स के ड्रेसेस हैं जिसके साथ आप मैच करने के लिए पेस्टल कलर लेना चाहते हैं तो उसके लिए इसमें पिगमेंटेशन है कि नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं स्वॉचिंग। ये मैंने नीचे की रो स्वॉच की है, इसमें आप देख सकते हैं कि जो ब्लू है वो काफ़ी चौकी है, बट जो शिमर आइस ब्लू कलर है वो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लग रहा है और लाइट में बहुत ही खूबसूरत तरीके से रिफ्लेक्ट कर रहा है। जो रेड है वो आपको एक अच्छा पॉप ऑफ कलर देता है। अगर आप सिंपल लुक में इनर कॉलर में ये शिमरी ब्लू लगाएं तो आप बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लग सकती हैं। पिगमेंटेशन की अगर मैं बात करूँ तो ये वन स्वाइप स्वॉच है और पिगमेंटेशन अच्छी है, आप इसे बिल्डअप भी कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट रो को करते हैं स्वॉच। अगर मैं सेकंड रो की बात करूं तो जहां एक तरफ ये लाइलैक पर्पल कलर बहुत ही प्यारा लग रहा है, वहीं ये येलो कलर स्वॉच करने में आपके पसीने छूटने वाले हैं। जी हाँ, इसका कोई भी कलर पे ऑफ नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा चौकी है और स्किन टोन में बिल्कुल भी शो नहीं हो रहा है। तो अगर आप डीपर स्किन टोन के हैं तो आप पे ये कलर और ज़्यादा ऐशी लग सकता है। तो ये वाला कलर का पिगमेंटेशन बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो अगर आप ये येलो लेने के लिए पैलेट लेना चाहते हैं तो ये आपके पैसे का वसूली नहीं करने वाला। और दोस्तों अब मैंने स्वॉच किए हैं ये तीनों कलर्स। इसमें मैं आपको बता दूं कि जो ये वाला कलर है कोरल, वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत कलर है। वहीं दूसरी तरफ ये जो पिंक कलर है ये बहुत ही ज़्यादा चौकी है। तो मैंने इसको स्वॉच किया तो आप देख सकते हैं ऊपर अच्छा खासा पाउडर आ चुका है। जो ये वाला कलर है ये बहुत ही ब्यूटीफुल शिमर है। तो इस पैलेट में तीनों जो शिमर शेड हैं, purple, dark blue and this colour, ये तीनों बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल हैं। तो इसके शिमर को मैं थम्स अप दूंगी। वहीं इसके जो मैट्स हैं वो उतने अच्छे नहीं हैं, बट ओवरऑल ये तीन सौ रुपये का वर्थ रखता है, लेकिन इसे आप फुल प्राइस देके पे करने की गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा दोस्तों। सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल, अब मैं रेगुलर वीडियो डालती रहूँगी। Bye bye and take care.